हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं YouTube channel chemistry with car. आज के लेक्चर में हम कंटिन्यू करेंगे MOLE CONCEPT 2। पिछले लेक्चर में पावर प्रॉब्लम के कारण, लाइट कट जाने के कारण हमें लेक्चर को बीच में ही रोकना पड़ा था, वहीं से हम आगे कंटिन्यू करेंगे। आज देखते हैं पिछले दिन हमने क्या पढ़ा था। पिछले दिन हमने पढ़ा था 24 ग्राम कार्बन है, मतलब कोयला कार्बन, कार्बन तुम्हारे पास है 24 ग्राम। उस 24 ग्राम कार्बन में number of mole of carbon atom कितना होगा ये हमने देख लिया था। नंबर ऑफ कार्बन एटम कितना होगा ये भी हमने देख लिया था। आज हमें देखना है कि 24 ग्राम कार्बन में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है, number of mole of electron कितना है, number of mole of electron कितना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है, number of mole of proton कितना है, नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना है। इस चारों क्वेश्चंस का आंसर देखेंगे हम अभी। जरा गौर करो, जो कार्बन है, कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? एटॉमिक नंबर, कार्बन का एटॉमिक नंबर होता है 6। और जो एटॉमिक नंबर होता है वो बेसिकली नंबर ऑफ प्रोटॉन ही होता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन होता है, ठीक है। और चूंकि कार्बन पे कोई चार्ज नहीं है, कार्बन न्यूट्रल है, इसका मतलब इसमें 6 प्रोटॉन है, तो पक्का 6 क्या रहा होगा, इलेक्ट्रॉन। थोड़ा सा इसको हम समझते हैं थोड़ा और डिटेल में, हालांकि ये नाइन टेंथ की बात है। कोई भी एलिमेंट है कार्बन, कार्बन का एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर कितना हुआ, 6 होता है। और एटॉमिक नंबर होता है बेसिकली नंबर ऑफ प्रोटॉन के बराबर, नंबर ऑफ प्रोटॉन के बराबर होता है एटॉमिक नंबर। अब इसमें प्रोटॉन 6 है और इस पे कोई चार्ज नहीं दिख रहा है तुमको, प्लस माइनस कुछ नहीं दिख रहा है, इसका मतलब है कि इसका ओवरऑल चार्ज कैंसिल आउट है। छह जब 6 अगर प्रोटॉन है इसमें, नंबर ऑफ प्रोटॉन, प्रोटॉन 6 है और प्रोटॉन होता है पॉजिटिवली चार्ज्ड और ये है न्यूट्रल, इसका मतलब जरूर 6 निगेटिवली चार्ज चीज होगा इसके अंदर। इसका मतलब इलेक्ट्रॉन कितना हुआ, 6। लेकिन अगर हम लिखें C minus, C minus, इसका मतलब है number of proton, number of proton, proton तो इसका एटॉमिक नंबर के बराबर ही होगा, क्योंकि atomic number number of proton के बराबर होता है, मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन तो सिक्स ही होगा जो कि एटॉमिक नंबर के बराबर होगा। बट अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करें, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करें तो जरा गौर करना, इसके अंदर छह प्रोटॉन है और एक निगेटिव चार्ज दिख रहा है। इसका क्या मतलब है कि छह प्रोटॉन के पॉजिटिव चार्ज न्यूट्रलाइज होने के बाद एक निगेटिव चार्ज आ गया है। इसका मतलब हुआ कि पक्का इसमें अगर इस छह प्रोटॉन को छह इलेक्ट्रॉन मिलता तब तो न्यूट्रलाइज होता, तब तो यहां पे कोई चार्ज नहीं होता। पक्का इसके अंदर सात इलेक्ट्रॉन है, तभी ओवरऑल एक निगेटिव बच गया है, इसका मतलब सेवन। या तुम ऐसे सोच सकते हो कि जब न्यूट्रल एटम होता है तो प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन का नंबर सेम, जब निगेटिवली चार्ज है मतलब एक निगेटिव चार्ज है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन बाहर से आया होगा, इसका मतलब सिक्स प्लस वन सेवन इलेक्ट्रॉन। अगर हम बोलें कि सी माइनस टू में, सी माइनस टू में, सी माइनस टू का एक आयन है तो नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना होगा? प्रोटॉन तो सिक्स ही होगा, नंबर ऑफ प्रोटॉन तो कार्बन के एटॉमिक नंबर के बराबर ही होगा, बट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होगा? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होगा? अगर ये न्यूट्रल होता तो सिक्स होता, बट दो दो निगेटिव चार्ज है, मतलब बाहर से दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ गया है, मतलब सिक्स प्लस टू एट। ठीक है, इसी तरह से अगर हम तुमसे बोलें कि कार्बन सी माइनस टू नहीं है, सी प्लस टू है, इसमें बताओ number of proton, number of proton, number of proton तो फिर से एटॉमिक नंबर के बराबर सिक्स ही होगा, बट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करें, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करें, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन बराबर होता है न्यूट्रल एटम में, बट यहां तो दो दो पॉजिटिव चार्ज है। इसका मतलब क्या है? पॉजिटिव चार्ज का मतलब इलेक्ट्रॉन निकला है। कितना इलेक्ट्रॉन निकला है? दो इलेक्ट्रॉन निकला है। न्यूट्रल रहता तो कितना इलेक्ट्रॉन रहता? छह इलेक्ट्रॉन रहता, प्लस टू है मतलब छह इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन निकल गया होगा, मतलब इसके अंदर कितना इलेक्ट्रॉन हुआ? चार इलेक्ट्रॉन। इसी तरह से अगर हम लिख दें यहां पे C minus, sorry C plus, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना हो जाएगा इसमें? नंबर ऑफ प्रोटॉन हो जाएगा, नंबर ऑफ प्रोटॉन हो जाएगा सिक्स, जो कि एटॉमिक नंबर के बराबर है, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, बताओ भाई लोग, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, ये न्यूट्रल होता तो सिक्स इलेक्ट्रॉन होता, पॉजिटिव चार्ज है, एक पॉजिटिव है मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, मतलब छह में से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, कितना इलेक्ट्रॉन? फाइव। ठीक है, इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके हम इस थर्ड नंबर क्वेश्चंस को करेंगे। तो हम इसको मिटा रहे हैं, ये एक्चुअली नाइन टेंथ में पढ़े होगे तुम।
चलो देखो, अगर हम कार्बन की बात करें, कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना है? एटॉमिक नंबर 6। इसका मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना हुआ? नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना हुआ? 6। न्यूट्रल है ये, इसलिए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना हुआ? प्रोटॉन के बराबर। तभी तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का इफेक्ट, दोनों का चार्ज कैंसिल होकर न्यूट्रल रहेगा ये 6। ठीक है, अब देखो क्या पूछना, number of, sorry, number of mole of electron. अगर हम कार्बन का एक मोल लें, कार्बन का एक मोल है, एक मोल मतलब कार्बन का एक एटम लो, एक एटम, वन एटम, इसमें कितना इलेक्ट्रॉन है? इलेक्ट्रॉन कितना है? 6 इलेक्ट्रॉन है। एक एटम में 6 इलेक्ट्रॉन, एक दर्जन एटम में 6 दर्जन इलेक्ट्रॉन, एक मोल एटम में 6 मोल इलेक्ट्रॉन। नहीं, इसका मतलब क्या हुआ? 1 mole carbon atom contain 6 mole electron. हमारे पास कार्बन का, कार्बन का कितना मोल है? कार्बन का मोल कितना? Number of carbon atom, number of mole of carbon atom कितना था? ये था 2 मोल, 2 मोल था। ये पिछले क्लास में हमने निकाला था इसका value. Number of carbon atom कितना था? 2 इंटू एवोगैड्रो नंबर, इतना एटम था कार्बन का। Number of mole of electron कितना होगा? एक मोल कार्बन, एक मोल कार्बन में 6 मोल इलेक्ट्रॉन, तो 2 मोल कार्बन, क्योंकि ये तो 2 मोल के बराबर ही है ना, 2 मोल कार्बन में कितना मोल इलेक्ट्रॉन? 12 मोल इलेक्ट्रॉन। इसका क्या होगा? 12 mole electron. Number of electron कितना? एक मोल का मतलब एवोगैड्रो नंबर के बराबर इलेक्ट्रॉन, तो 12 मोल का मतलब 12 इंटू एवोगैड्रो नंबर के बराबर इलेक्ट्रॉन, इतना इलेक्ट्रॉन हुआ। या ये लिख सकते थे इसको, एक मोल के बराबर, ये 12 मोल है ना, एक मोल का मतलब 6.022 into ten to the power 23, तो 12 मोल का मतलब क्या? 12 into 6.022 into ten to the power 23, इतना इलेक्ट्रॉन।
इसी तरह से अगर हम बात करें number of mole of proton, देखो कार्बन का एटॉमिक नंबर 6, इसका मतलब हम क्या लिखेंगे, नंबर ऑफ प्रोटॉन का वैल्यू कितना, 6। क्या हम ये लिख सकते हैं, carbon one atom, one atom of carbon contain कितना प्रोटॉन, 6 प्रोटॉन, प्रोटॉन। अगर हम 1 मोल कार्बन लिखें तो कितना mole proton, 6 mole proton. 1 atom contain 6 proton, तो 1 mole carbon atom contain 6 mole proton. कितना मोल कार्बन एटम है, 2 मोल, तो कितना मोल प्रोटॉन हुआ, 1 मोल कार्बन में 6 मोल प्रोटॉन, तो 2 मोल कार्बन में कितना मोल प्रोटॉन, 12 मोल प्रोटॉन। ये हो गया 12 मोल प्रोटॉन। और अगर इसको नंबर ऑफ प्रोटॉन में कन्वर्ट किया जाए, मतलब ये तो मोल है, तो 1 मोल के बराबर होता है six point zero two two, six point zero two two into ten to, to the power twenty three proton. तो 12 मोल का मतलब हो गया twelve into six point zero two two into ten to the power twenty three proton. इसी को लिख सकते हो और 20 इंटू एवोगैड्रो नंबर प्रोटॉन, इतना प्रोटॉन है ना। तो ये था क्वेश्चंस जो पिछले लेक्चर में हमने लिया था। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस के तरफ। अभी तक हमने कोई भी फॉर्मूला नहीं बताया है, बिना फॉर्मूला का चीजें हम पढ़ रहे हैं, हम फॉर्मूला भी बताएंगे, बट ये चैप्टर कंप्लीटली यूनिटरी मेथड से बनता है। जो नाइन टेंथ में पढ़े हुए यूनिटरी मेथड, उसी से ये पूरा चैप्टर कवर्ड हो जाता है, फॉर्मूला का जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी हम फॉर्मूला भी बताएंगे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, हम ले लेते हैं 46 ग्राम सोडियम है और इस पे बेस्ड हम क्वेश्चंस करते हैं। 46 ग्राम सोडियम है, पहला क्वेश्चन तुमसे पूछा गया है number of mole of sodium, मतलब 46 ग्राम सोडियम में, 46 ग्राम सोडियम में कितना मोल सोडियम का है। दूसरा क्वेश्चन जो पूछा गया है तुमसे, नंबर ऑफ सोडियम एटम। तीसरा क्वेश्चन पूछा गया है Number of mole of electron in 46 gram sodium. चौथा क्वेश्चन है number of mole of, sorry, number of electron, sorry, number of, हाँ, number of electron, electron in 46 gram sodium. 5, number of mole of proton and 6 है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, प्रोटॉन्स। ठीक है, ये 6 क्वेश्चन पहले जैसा ही है। तुम वीडियो को पॉज कर लो और इसको सॉल्व करो, और उसके बाद हम जब सॉल्यूशन, उसके बाद वीडियो ऑन करना और सॉल्यूशन से मैच कराओगे। चलो हम इसको सॉल्व करते हैं। हमने बताया था यहां पे सोडियम का जिक्र है, इसका मतलब सोडियम, जरा गौर करना, सोडियम, सोडियम का जो एटॉमिक मास होता है, एटॉमिक मास होता है, क्या लिखते हैं हम लोग, 23 लिखते हैं। अब अगर हम लिखें 23 AMU और लिख सकते हैं 23 ग्राम। इनफैक्ट ये होता है मास ऑफ वन एटम, ये होता है mass of one sodium atom, और ये होता है mass of one mole, one mole sodium atom. इसका मतलब एक्चुअली में जब एटॉमिक मास बोला जाए तो तुमको बोलना चाहिए 23 AMU, एक एटम का मास। और जब मोलर मास बोला जाए सोडियम का, मोलर मतलब एक मोल का मास, एक मोल का मास, तो हमें बोलना चाहिए 23 ग्राम। हमारे पास 46 ग्राम सोडियम है और हम जानते हैं 23 ग्राम का मतलब एक मोल। 23 ग्राम, 23 ग्राम sodium correspond 1 mole sodium atom.
इसका मतलब यह हुआ कि 23 ग्राम सोडियम का, 23 ग्राम सोडियम का टुकड़ा रखोगे तो उसमें 6.022 into ten to the power 23 sodium atom होगा। 23 ग्राम में इतना सोडियम एटम, तो 46 ग्राम में कितना? यूनिटरी मेथड लगाओ, 1 ग्राम सोडियम में वन बाई ट्वेंटी थ्री, तो 46 ग्राम में कितना? One by twenty three into forty six, है ना। मतलब 46 ग्राम में कितना मोल सोडियम? 2 मोल सोडियम। ठीक है, कई बार लोग इसी को फॉर्मूला बना देते हैं इस चीज को, number of mole, number of mole is equal to given mass, given mass by molar mass, molar mass, एक मोल का मास, और यहां मास ऊपर किसमें होना चाहिए? मास इन ग्राम, और नीचे जो मोलर मास भी लोगे वो किस यूनिट में लोगे? ग्राम में लोगे, इन ग्राम। और ये मोलर मास का मतलब क्या हुआ? एक मोल का मास। यहां पे ग्राम नहीं भी लिखोगे तब भी चलेगा, क्योंकि अगर ग्राम तुम नहीं लोगे, ग्राम में नहीं लोगे तो यूनिट कैंसिल ही नहीं होगा। ठीक है, तो ऊपर ले लो मास और नीचे लिख लो मोलर मास। ऊपर भी ग्राम नहीं लिखोगे, नहीं लिखोगे तब भी चलेगा, क्योंकि अगर ऊपर का यूनिट अलग और नीचे की यूनिट अलग ले लिए तो कैंसिल ही नहीं होगा यूनिट। नीचे मोलर मास मतलब एक मोल का मास ग्राम में लिख लो, ऊपर जो मास है उसको भी ग्राम में कर लो, जो मास दिया हुआ है उसको डिवाइड कर दो, नंबर ऑफ मोल्स निकल जाएगा। अगर एटम रहा तो यहां पे एटम का मोलर मास यूज करेंगे, और अगर मोलेकुल रहा तो मोलेकुल का मोलर मास यूज करेंगे। ठीक है, तो यहां पे देखो नंबर ऑफ मोल कितना आ गया, 2 मोल। इस फॉर्मूला से भी निकालो, गिवन मास कितना था 26 ग्राम, और मोलर मास कितना होता है सोडियम का, ट्वेंटी, एक मोल का मास कितना होता है 23 ग्राम, तो सॉरी यहां पे 46 था ना, 46 ग्राम गिवन मास है, और सोडियम का मोलर मास मतलब 1 मोल का मास है 23 ग्राम, तो 23 से डिवाइड कर देंगे 46 को, 2 मोल आ जाएगा। ठीक है, तो ये फॉर्मूला याद रखो या ना रखो, केवल ये चीज जानो कि एटॉमिक मास को एमयू में लिख दिए तो वन एटम का मास, ग्राम में लिख दिए तो एक मोल का मास हो जाता है, उतना सही सब कुछ सोल्व हो जाता है। नंबर ऑफ मोल कितना आ गया सोडियम का? दो आ गया, दो। अब जरा गौर करते हैं, नंबर ऑफ सोडियम एटम दो क्या आया है? नंबर ऑफ मोल, मतलब दो मोल सोडियम का है और एक मोल का मतलब होता है six point zero two two into ten to to the power twenty three sodium atom. तो दो मोल का मतलब क्या हुआ? Two into six point zero two two into ten to the power twenty three sodium atom. ठीक है, इसी तरह अगर number of mole of electron की बात करें तो हम जानते हैं, जरा गौर करो, हम जानते हैं सोडियम का एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर 23 होता है। इसका मतलब इसके, इसका हाँ, इसका एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर 23 नहीं, सॉरी, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? एटॉमिक नंबर 11 होता है। इसका मतलब इसमें number of proton, number of proton कितना है? प्रोटॉन जो कि एटॉमिक नंबर के बराबर होता है 11, और चूँकि न्यूट्रल है तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होगा? नंबर ऑफ प्रोटॉन के बराबर, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना हो गया? 11। इसका मतलब यह हो गया सोडियम के एक एटम में 11 प्रोटॉन 11 इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब सोडियम के एक मोल में 11 मोल प्रोटॉन 11 मोल इलेक्ट्रॉन। सोडियम का कितना मोल है? सोडियम का 2 मोल है। एक मोल में 11 मोल इलेक्ट्रॉन, तो 2 मोल में, 2 मोल में कितना mole electron? Number of mole of electron. Sodium का 2 मोल है, एक मोल में 11 मोल इलेक्ट्रॉन, तो 2 मोल में कितना मोल इलेक्ट्रॉन? 22 मोल इलेक्ट्रॉन। इसी तरह नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करें तो बा-, 22 मोल इलेक्ट्रॉन, इसका मतलब 22 into six point zero two two into ten to the power twenty three into twenty three, ये हो गया तुम्हारा number of electron. Number of proton, चूँकि न्यूट्रल एटम है सोडियम, तो जितना इलेक्ट्रॉन होगा उतना ही प्रोटॉन होगा, तो number of mole of proton उतना ही होगा जितना number of mole of electron था। तो ये हो गया 22 और ये हो गया 22 into six point zero two two into ten to the power twenty three. तुम चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो 22 इंटू एवोगैड्रो नंबर। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन। इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस पे। ठीक है, ये फॉर्मूला तुम याद रख सकते हो, नहीं भी याद रखो तब भी चलेगा। Given mass by molar mass होता है नंबर ऑफ मोल। हटाएँ इसको।
चलो नेक्स्ट लेक्चर देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब एटम का केस नहीं देखते हम, मॉलिक्यूल का केस देखते हैं। देखो अगर हम H2O लिख दिए, H2O, H2O, H2O का जैसे एटम के, के करस्पॉन्डिंग एटॉमिक मास होता है, मॉलिक्यूल के करस्पॉन्डिंग क्या होगा? मोलेकुलर मास। कैसे निकलता है इसका मोलेकुलर मास? इसमें जो भी एटम है उसके एटॉमिक मास को जोड़ दो तो इसका क्या आ जाएगा? Molecular mass. इसका एटॉमिक मास क्या है, इसका मोलेकुलर मास कैसे निकलेगा? मोलेकुलर मास ये तुम नाइन टेंथ में पढ़े हो, कैसे निकलेगा? Two into atomic mass of hydrogen जो कि 1.008 होता है, तो यहां पे 1 लिख देते हैं, प्लस ऑक्सीजन का एटॉमिक मास कितना? 16 होता है। ये दिया रहेगा तुमको, ऐसे याद भी रहना चाहिए। ऑक्सीजन ये छोटा छोटा मॉलिक्यूल का तो याद रहना चाहिए, 20 तक तो याद रहना चाहिए। ये हो गया, कितना हो गया? 18। ये हो गया वाटर का मोलेकुलर मास। इसी तरह अगर हम बात करें मोलेकुलर मास किसका, H two S O four का, तो H two S O four का मोलेकुलर मास कितना होगा? इसके हर एटम का एटॉमिक मास को जोड़ दो, यही होगा इसका मोलेकुलर मास। कैसे क्या होगा? हाइड्रोजन का एटॉमिक मास 1 होता है, मतलब 1.008 होता है, तो उसको 1 मान लेते हैं, तो 2 इंटू वन प्लस सल्फर का होता है 32, तो 32 ले लेते हैं, प्लस ऑक्सीजन का होता है 16, 4 इंटू सिक्सटीन, क्योंकि 4 ऑक्सीजन एटम है। सबको अगर जोड़ोगे तो ये आ जाएगा 2 plus thirty two plus sixty four, two plus thirty two plus sixty four कितना हो गया? दो चार दो छः दो आठ और सिक्स और थ्री नाइन, ये हो गया 98। इसी तरह से अगर हम कैल्शियम कार्बोनेट की बात करें, कैल्शियम कार्बोनेट का मोलेकुलर मास की बात करें तो क्या होगा? कैल्शियम का एक एटम का मास होता है 40, 40 प्लस कार्बन का होता है 12, 12 प्लस ऑक्सीजन का होता है 16, बट 3 ऑक्सीजन है तो 3 इंटू सिक्सटीन, इस सबको जोड़ो तो ये हो गया 48 प्लस 12, 60 प्लस 40, 100। हालांकि एक टेक्निकल गलती है, इसका मोलिकुलर मास नहीं बोलना चाहिए, इसका फॉर्मूला मास बोलना चाहिए। ये आयनिक कंपाउंड है, आयनिक कंपाउंड का आयनिक कंपाउंड मोलेकुल के फॉर्म में नहीं होता, फार्मूला यूनिट के फॉर्म में होता है, इसलिए आयनिक कंपाउंड का मोलेकुलर मास नहीं बोलते हैं, फार्मूला मास बोलते हैं। बट चलता है, मोलेकुलर मास भी बोलते हैं लोग, बट ये सही नहीं है, बट, uh, चलता है, इसको कोई ऐसा नहीं है कि कोई गलत काट देगा, टेक्निकली सही नहीं है बट बोलचाल में ये चलता है। तो चलो अब देखो, जैसे वाटर का मोलिकुलर मास निकाल लिए, एच टू एस ओ फोर का निकाल लिए, कैल्शियम कार्बोनेट का निकाल लिए, इसी तरह से एलम का, बड़ा बड़ा मोलेकुल का भी मोलिकुलर मास निकाला जा सकता है। ठीक है, अब जरा गौर करो, जो वाटर का मोलिकुलर मास कितना 18 है, अगर तुम जैसे एच टू ओ लिखा हुआ है, इसका मोलिकुलर मास कितना है, 18 है, इसका 18 है मोलिकुलर मास। बट अगर तुम 18 ए एम यू लिख देते हो और 18 ग्राम लिखते हो, तो 18 ए एम यू जब तुम लिखते हो तो ये होता है mass of, mass of one water molecule, molecule, ठीक है। और जब 18 ग्राम लिखते हो तो ये होता है mass of one mole H two O molecule, one mole H two O molecule. मतलब समझ में आया, एक वाटर यूनिट का, एक एच टू ओ का मास है 18 एम यू, जबकि 18 ग्राम कितना वाटर का मास है, एक एच टू ओ, दूसरा एच टू ओ, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, इस तरह से जब एक मोल वाटर मोलेकुल के मास को जोड़ दोगे तब आएगा 18 ग्राम। एक मोल लिखने, लिखना भी पॉसिबल नहीं है। एक मोल कितना बड़ा होता है, 6.022, 6 ही मान लेते हैं, into ten to the power 23। भाई इतना पैसा हो जाए तो मेरे समझ से हम तो पढ़ाना बंद कर देंगे, हम नहीं पढ़ाएंगे फिर। अब मेरे समझ से तुमको भी पढ़ना बंद कर देना चाहिए, बाकी तुम्हारी मर्जी। हो सकता है तुम रिसर्च विसर्च एकदम पैशन हो तुम्हारे अंदर पढ़ने का, हो सकता है, है ना, बट हम तो पढ़ाना बंद कर देंगे। एक मोल रुपया जहां मेरे पास आया पढ़ाना बंद, अब देखा जाएगा उस समय फिर से पढ़ाने का मन कर गया, कुछ ऐसा दिमाग में आ गया कि नहीं पैशन हमको पढ़ाना ही है, तो फिर पढ़ाएंगे। अदरवाइज जॉब के लिए, आ, जब तुम, आ, बीटेक करने के लिए, बीटेक क्यों करते हो तुम, मतलब तुम इंजीनियरिंग क्यों करना चाहते हो, मेडिकल क्यों करना चाहते हो, ज़्यादातर लोग तो लग्जरी लाइफ के लिए ही करना चाहते हैं, तो उनको पहले ही प्लेसमेंट हो जाएगा, जब एक मोल पैसा मिल जाएगा तो क्यों फिर डिग्री का क्या मतलब रह जाएगा। बट ये देखो मेरा ये अपना ओपिनियन है, किसी से मैच नहीं भी कर सकता है, सिंपल। किसी को पढ़ाने में मज़ा आता है, किसी को पढ़ने में मज़ा आता है, किसी को रिसर्च में मज़ा आता है, तो फिर उसको पैसे से तोला नहीं जा सकता। बट एक मास, आ, मतलब एक मेजोरिटी, ज़्यादातर लोग तो जॉब के लिए ही पढ़ते हैं, तो उनको तो पहले ही जॉब मिल गया, कहीं लकी ड्रॉ में एक मोल रुपया मिल गया तो चलो ठीक है, क्या क्या मैं बातें कर रहा था ऐसी बकवास वाली, चलो ठीक है पढ़ लेते हैं थोड़ा। 18 AMU mass of 1 mole of H2O molecule, 18 gram mass of 1 mole H2O molecule. It's simple atom type का ही है, जैसे एटम में ए, आ, लिख देते थे तो वो एक एटम का मास होता था, और ग्राम में लिख देते थे तो एक मोल एटम का मास होता था। यहाँ एक मोल मोलेकुल का मास होगा क्योंकि वाटर एटम तो है नहीं, ये तो मोलेकुल है। इसी तरह से अगर एच टू एस ओ फोर के बारे में बात करें, अगर एच टू एस ओ फोर के बारे में बात करें तो एच टू एस ओ फोर का एच टू एस ओ फोर का के अंदर जो एटम है उसका एटॉमिक मास को ऐड किए हैं तो 98 आया है। इसका मतलब एच टू एस ओ फोर का एटॉमिक मास, एक एटम का मास 98 ए एम यू हुआ, और एच टू एस ओ फोर के एक मोल मोलेकुल का मास 98 ग्राम हुआ। ये मास किसका हुआ? Mass of, mass of one H two S O four unit, one molecule of, molecule of H two S O four, H two S O four जो काफी छोटा होगा, और ये 98 ग्राम जो कि 100 ग्राम के आसपास है, ये होगा mass of, mass of one mole of, one mole of, one mole of H two S O four molecule, H two S O four molecule या molecule of H two S O four, बात बराबर है, ठीक है। अब जरा क्वेश्चंस देखते हैं इस छोटे से कॉन्सेप्ट पे, मोलेकुलर मास पे। इसके, इसमें जो एटम है उसके मास को ऐड कर दो, एएमयू में लिख दो तो इसका एक मोल का मास हो जाता, एक मोलेकुल का मास हो जाता है, और ग्राम में लिख दो तो एक मोल का मास हो जाता है।
चलो चौक बदल लेते हैं भाई, चौक भी खत्म हो गया, चौक भी मेरे को मंगवाना पड़ेगा लॉकडाउन में। चलो ठीक, देखो अगर हम लिखते हैं 54 ग्राम, ऊपर लिखते हैं ताकि हमको जगह मिले थोड़ा क्वेश्चंस लिखने का। हम लिखते हैं हमारे पास है 54 ग्राम वाटर, वाटर है, ठीक है। तुम्हें बताना है question number 1, number of mole of H two S O four, sorry H two S O four कहां से आ गया भाई, मेरा भी दिमाग लगता है फ्यूज हो गया है। Number of mole of H two O, मतलब अगर तुम 54 ग्राम 54 ग्राम पानी लेते हो तो उसमें कितना मोल एच टू ओ का होगा। दूसरा, number of H two O molecule, तीसरा number of mole of atom, चौथा नंबर ऑफ एटम्स, पांचवा number of mole of hydrogen atom, छठा नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम, सातवां number of mole of oxygen atom, आठवां number of oxygen atom, अब आ जाते हैं नाइन्थ क्वेश्चन पे। Question number nine, number of mole of electron. दसवां नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ग्यारहवा number of mole of protons. बारहवा नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। ठीक है, तो ये ट्वेल्व क्वेश्चन है जिसका आंसर तुम्हें करना है। तुम वीडियो पॉज करो, इसका आंसर बनाओ, जब आंसर बन जाए तो वीडियो ऑन करो, फिर हमारे आंसर से मैच कराओ। एक एक करके हम इन क्वेश्चंस को देखते हैं। इधर जो दो क्वेश्चन लिखे हम इसको मिटा देते हैं क्योंकि हमारे पास जगह कम है। चलो, number of mole of water. सबसे पहले थोड़ा सा देखते हैं कहानी वाटर का। वाटर का अभी हमने देखा था कि जो इसमें सब एटम है उसका मास को ऐड करते हैं तो आता है 18। इसका मतलब है कि 18 एम यू इसका एक एटम का मास है और 18 ग्राम ये एक मोल, सॉरी 18 एम यू इसका एक मोलेकुल का मास है, एटम नहीं। ये मास किसका है? Mass of one unit of H two O या one molecule of H two O. जबकि 18 ग्राम किसका मास है? Mass of one mole of H two O. तुम इसको ऐसे भी लिख सकते हो, one mole of H two O को लिख सकते हो six point zero two two into ten to the power twenty three H two O, है ना। अब जरा देखो, हम हमारे पास था 54 ग्राम एच टू ओ और हम जानते हैं कि वन मोल एच टू ओ का मास 18 ग्राम होता है। इसका मतलब हम लिख सकते हैं 18 gram of H two O of H two O correspond one mole H two O.
54 ग्राम H2O अगर है तो यूनिटरी मेथड लगाओ, 1 ग्राम H2O correspond one by अट्ठारह मोल H2O। अगर हम 54 ग्राम H2O की बात करें तो क्या हो जाएगा, one by eighteen, one by अट्ठारह इंटू फिफ्टी फोर, इतना मोल H2O, 3 मोल मतलब 3 मोल H2O है। और इतना करने का कहां जरूरत था, 18 ग्राम मतलब एक mole, mass of 1 mole of H2O 18 gram है, 18 ग्राम एक मोल का मास है, तो 54 ग्राम कितने मोल का मास रहेगा, 3 मोल का मास। एक मोल का मास 18, 3 मोल का मास 54। या उल्टा सोचो, 18 ग्राम एक मोल का मास, 18 ग्राम एक मोल का मास, तो 54 ग्राम वन बाई अठारह इंटू फिफ्टी फोर हो गया 3 मोल। इसका मतलब है फर्स्ट का आंसर हो गया कितना, फर्स्ट का आंसर हो गया 3, ठीक है, number of mole of H2O 3। Number of H2O molecule 3 mole H2O है और एक मोल का मतलब होता है six point zero two two into ten to the power twenty three molecule. तो 3 मोल का मतलब कितना हुआ, 3 into six point zero two two into ten to the power twenty three molecule. इसी को लिख सकते हो 3 इंटू एवोगैड्रो नंबर भी, क्योंकि इस नंबर को तो एवोगैड्रो नंबर बोलते हैं। Number of mole of atom, ये समझो तुम्हारे लिए नया हो सकता है, करते हैं हम इसको, देखते हैं। इसको हम हटाएंगे, एक चीज बताना, इसको भी हटाते हैं। एक चीज बताना, अगर number of mole of atom पूछा है ना, देखो H2O है, इसका 1 यूनिट है, 1 यूनिट का मतलब 1 मोलेकुल है, मोलेकुल इसका एक मोलेकुल है। इसमें कितना एटम है, इसमें 2 एटम है, 2 atom of hydrogen and 1 atom of hydrogen, यही है ना। अब इसके एक मोलेकुल में टोटल एटम कितना है, 3 एटम है। देखो ना, 2 ये और एक ये, 3 एटम, एक मोलेकुल में 3 एटम। बोल रहा है number of mole of atom किसमें, 54 ग्राम वाटर में, एक मोलेकुल में 3 एटम, तो एक मोल मोलेकुल में 3 मोल एटम, 3 मोल मोलेकुल में, एक मोल मोलेकुल में 3 मोल एटम। फिर से देखो, एक मोलेकुल में 3 एटम, अगर ये एक मोल होता तो इधर 3 मोल एटम होता, और यहां पे 3 मोल मोलेकुल है तो 9 मोल एटम। कितना हो जाएगा number of mole of atom, एक H2O molecule में तीन एटम, एक मोल H2O में तीन मोल एटम, तो तीन मोल H2O में three into three nine mole atom. Number of atom, अब नाइन मोल एटम, ये है मोल, नाइन मोल, ये था इतना number of H2O molecule, इतना मोलेकुल, मोलेकुल, ये क्या था थ्री मोल। अब देखो नंबर ऑफ एटम, इतना, इतना मोल एटम है ना, और एक मोल एटम का मतलब होता है एवोगैड्रो नंबर, तो इतना मोल एटम का मतलब नाइन इंटू एवोगैड्रो नंबर, इतना एटम, ये सब मिला के है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिला के है इतना। Number of mole of hydrogen atom, अब केवल तुमको हाइड्रोजन एटम का मोल बताना है। तो एक मोल वाटर में दो मोल हाइड्रोजन एटम होता है, टोटल हमारे पास तीन मोल वाटर है, तो कितना मोल हाइड्रोजन एटम होगा? एक मोल में दो मोल हाइड्रोजन एटम, तो तीन मोल वाटर में six mole hydrogen atom. Number of mole of hydrogen atom कितना हो गया? Six mole. Number of hydrogen atom, अब एक मोल का मतलब होता है six point zero two two into ten to the power twenty three. Six mole hydrogen atom है, तो इसका मतलब कितना हो गया, कितना हाइड्रोजन एटम हुआ? Six into six point zero two two into ten to the power twenty three, इतना hydrogen atom, atom of hydrogen. Number of mole of oxygen atom, एक H2O में एक molecule H2O, H2O का एक मोलेकुल लेते हैं तो उसमें एक ऑक्सीजन होता है, एक मोल लेंगे तो एक मोल ऑक्सीजन होगा, तीन मोल लेंगे तो तीन मोल ऑक्सीजन होगा। इसका मतलब यहां पे हो गया थ्री मोल ऑक्सीजन एटम। और अब नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम, एक मोल का मतलब six point zero two two into ten to the power twenty three atom, तो थ्री मोल का मतलब three into six point zero two two into ten to the power twenty three oxygen atom, इतना एटम ऑफ ऑक्सीजन, इतना मोल ऑफ ऑक्सीजन, इतना atom of hydrogen, six mole of hydrogen, इतना एटम किसका है ये टोटल, ये जो है इतना atom of hydrogen plus oxygen, ये दोनों के जोड़ के आ, इतना मोल ऑफ hydrogen plus oxygen. ये क्या है? इतना मॉलिक्यूल ऑफ वाटर, इतना मोल ऑफ वाटर। ठीक है, ये था एक क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन और देखते हैं, फटाफट इसको कॉपी कर लो और तुम जो बनाए हो उससे आंसर मिला लो। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चंस पे चलते हैं। एक चार्ज स्पेसिस ले लेते हैं, फटाफट इसको कॉपी करो। अच्छा, और भी क्वेश्चन था इसमें ना, इसमें और भी क्वेश्चन था, चलो उसको भी हम कर ही लेते हैं। देखो एक क्वेश्चन था 9 number, number of mole of electron. 10 number था नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। 11 नंबर था number of mole of proton, mole of proton and 12 था नंबर ऑफ प्रोटॉन, प्रोटॉन। थर्ट, आ, ये था क्वेश्चन। क्या था क्वेश्चन? था 54 ग्राम H2O, यही था। कुछ क्वेश्चन और जोड़ देते हैं। तुम्हें बताना है 13 नंबर में परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन तुम्हें बताना है परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन। ठीक है, परसेंटेज ब-, बताना है, और ये जो परसेंटेज बता, बताना है बाई वेट बताना है। चलो ज़्यादा कंफ्यूजिंग नहीं बनाते हैं, और जब इसका आंसर बताएंगे तब हम बात करेंगे इस पे। चलो गौर करो। हम्म, हम्म, हाँ, 54 ग्राम H2O है, पुराना क्वेश्चन ही है। 9 ग्राम इलेक्ट्रॉन है, यहां तक तो पुराना ही है, दो नया चीज हमने जोड़ दिया है।
चलो number of mole of electron. सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो वाटर है, वाटर है इसमें इलेक्ट्रॉन कितना है। अगर इसका वन मोलेकुल है, वन मोलेकुल है तो इसमें इलेक्ट्रॉन कितना है। हाइड्रोजन के अंदर एक इलेक्ट्रॉन होता है, दो हाइड्रोजन है तो दो इलेक्ट्रॉन हुआ। ऑक्सीजन के अंदर सिक्स इलेक्ट्रॉन होता है तो सिक्स और टू कितना हो गया, two into one plus six, आठ इलेक्ट्रॉन हो गया, आठ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन। एक वाटर मोलेकुल में आठ इलेक्ट्रॉन, तो एक मोल रहेगा तो आठ मोल इलेक्ट्रॉन। और यहां कितना मोल था, number of mole of electron पूछ रहा है, वाटर का तीन मोल था तो तीन मोल, एक मोल वाटर में आठ मोल इलेक्ट्रॉन, तीन मोल वाटर में ट्वेंटी फोर, मतलब आठ, सॉरी तीन मोल वाटर था ना, तो हम लिख देते हैं three into eight mole electron, है ना। इसी तरह नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो एक मोल इलेक्ट्रॉन का मतलब एवोगैड्रो नंबर के बराबर, इसका मतलब 24 मोल का मतलब हुआ 24 into N A electron, electron. Number of mole of proton, चूंकि वाटर पे कोई चार्ज नहीं है ओवरऑल, मतलब इसके अंदर प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन का नंबर बराबर होगा, तो number of mole of proton number of mole of electron के बराबर होगा थ्री इंटू एट या ट्वेंटी फोर लिख दो मोल ऑफ प्रोटॉन, प्रोटॉन, और नंबर ऑफ प्रोटॉन हो जाएगा three into eight into Avogadro number या six point zero two two into ten to the power twenty three इतना प्रोटॉन। ठीक है, अब सवाल है परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन, जरा गौर करना, परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन, और ये कैसे निकालना है, बाई मास, यहां भी बाई मास, मतलब मास को कंसीडर करते हुए परसेंटेज निकालना है। मतलब क्या हुआ, अगर हम एच टू ओ ले लें, एच टू ओ कुछ नहीं लिखा हुआ है, कुछ नहीं लिखा हुआ है, एच टू ओ है केवल। इसमें बताओ, इसमें दो, अगर इसका, आ, इसका एटम के मास को जोड़ोगे तो अठारह आएगा, मतलब अगर इसका अठारह ग्राम लेते हो तो इसका अठारह ग्राम बेसिकली दो ग्राम इसमें हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, और सोलह ग्राम कौन है, सोलह ग्राम ऑक्सीजन है। यही नहीं, ये सोलह और दो जोड़ के अठारह बनता है, क्या ये लिख सकते हो या ये लिख सकते हो H2O का मोलेकुलर मास को एक, ये हुआ एक मोल का मास, और अगर एक मोलेकुल का मास लिखें तो 18 AMU, और 18 AMU में 2 AMU किसका मास है? हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन का, और 16 AMU किसका मास है? ऑक्सीजन का। एक H2O का मोलेकुल, एक H2O molecule लोगे ना तो उसका मास 18 ग्राम, जिसमें से दो, दो AMU hydrogen और 16 AMU oxygen. अगर 18 ग्राम लेते हो तो 2 ग्राम हाइड्रोजन और 16 ग्राम ऑक्सीजन। अगर हम बोले percentage of hydrogen by mass, मतलब परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का मास कितना है? 2 ग्राम, 2 ग्राम, टोटल मास कितना? 18 ग्राम, 18 इंटू 100। और अगर पूछे percentage of oxygen by mass, mass का बाई मास का मतलब है कि ऊपर में भी मास लेना है, नीचे में भी मास लेना है, तो हम क्या लिखेंगे? 16 डिवाइडेड बाई 18 इंटू 100। अगर तुम इससे भी निकालोगे तो वही चीज आएगा। यहां से भी क्या लिखोगे? Percentage of, percentage of hydrogen 2 AMU divided by 18 AMU, तो AMU AMU cancel हो जाएगा और यहाँ पे ग्राम ग्राम कैंसिल होगा, इंटू 100 परसेंटेज तो दोनों में सेम ही आएगा। Percentage of oxygen 16 by 18, 16 by 18 into 100। अब देखो, चाहे तुम एक मोलेकुल लो वाटर का, एक मोल लो वाटर का, या 54 ग्राम वाटर लो, मतलब 3 मोल लो वाटर का, percentage of hydrogen, percentage of oxygen same ही आएगा। आना भी चाहिए, परसेंटेज है नहीं। चलो, तो ये था पर, ये इसको बोलते हैं परसेंटेज कंपोजिशन, मतलब, आ, वाटर में कितना परसेंट हाइड्रोजन है, कितना परसेंट ऑक्सीजन है, ये बताया गया है। लेकिन एक और चीज, ये बाई क्या है? बाई मास है। हाइड्रोजन का मास लिए हैं और वाटर का मास लिए हैं, हाइड्रोजन का मास लिए हैं, वाटर का मास लिए हैं। चलो इसके बाद बढ़ते हैं हम थोड़ा आगे। अच्छा, कोई बोले कि बताओ इस वाटर में नंबर वाइज बताना है कितना परसेंट हाइड्रोजन और कितना परसेंट ऑक्सीजन। वाटर में टोटल एटम कितना है, तीन एटम है, जिसमें से एक ऑक्सीजन और दो हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन का परसेंटेज क्या हो गया, two by three into hundred, और ऑक्सीजन का परसेंटेज क्या हो गया, one by three into hundred. ये बाई नंबर हुआ, बाई मास नहीं हुआ, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ, बट वीडियो का साइज देख लेते हैं कितना बड़ा वीडियो बन चुका है। एक्चुअली फिफ्टी मिनट का हो चुका है, इसलिए फिर भी एक क्वेश्चन कर लेते हैं, एक क्वेश्चन कर लेते हैं, दस मिनट और लग जाएगा और क्या, बट उससे कुछ सीखने को मिल जाएगा। हटा रहे हैं इसको। देखो क्वेश्चन हमारा क्या है, क्वेश्चन है, इस बार लेते हैं हम फाइव मोल सल्फेट आयन, ठीक है। तुम्हें बताना है पहला नंबर ऑफ सल्फेट आयन, दूसरा बताना है नंबर ऑफ मोल ऑफ, एक मिनट मम्मी आई होंगी, लेक्चर ले रहे हैं, क्या काम है, ले जाओ। चलो देखो, number of mole of, uh, number of mole of atoms, atoms, तीसरा नंबर ऑफ एटम्स, चौथा number of mole of sulphur atom, पांचवा नंबर ऑफ सल्फर एटम, छठा number of mole of oxygen atom, oxygen atom. सातवां नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम। आठवां number of mole of electrons. नौवां नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। दसवां number of protons, sorry number of mole of protons, number of mole of protons. ग्यारहवां नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। चलो इन क्वेश्चंस को आंसर करते हैं और इसके साथ आज का लेक्चर खत्म करेंगे। इसके बाद मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो पांच मोल सल्फेट आयन है तो नंबर ऑफ सल्फेट आयन कितना? एक मोल में होता है six point zero two two into ten to the power twenty three sulphate ion, तो पांच मोल में कितना हो गया? Five into six point zero two two into ten to the power twenty three ion of sulphate, या इतना सल्फेट आयंस। इसी तरह number of mole of atom, जरा गौर करना, सल्फेट आयन जो है अगर इसका एक यूनिट रहा तो इसमें पांच एटम, चार ऑक्सीजन का एक सल्फर का। इसका एक मोल रहा तो उसमें पांच मोल एटम, चार मोल ऑक्सीजन का एक मोल सल्फर का। Number of mole of atom, number of mole of sulphate ion कितना? पांच। एक सल्फेट आयन में पांच मोल एटम, पांच मोल सल्फेट आयन में, सॉरी फिर से, एक सल्फेट आयन में पांच एटम, एक मोल सल्फेट आयन में पांच मोल एटम, तो पांच मोल सल्फेट आयन में five into five twenty five mole of atom, atom. But ये एटम है किसका किसका? सल्फर प्लस ऑक्सीजन। एक मोल सल्फर का नहीं, नहीं एक मोल सल्फर का नहीं, ये 25 मोल जो एटम है इसमें 5 मोल सल्फर का और 20 मोल ऑक्सीजन का। नंबर ऑफ एटम, एटम कितना हो जाएगा? 25 मोल है एटम का, तो नंबर ऑफ एटम कितना होगा? 25 into Avogadro number 6.022 into ten to the power 23 इतना atom. Number of mole of sulphur atom कितना? देखो सल्फेट आयन के एक आयन में एक सल्फर एटम, एक मोल में एक मोल सल्फर एटम, 5 मोल में 5 मोल सल्फर एटम, 5 मोल। और 5 मोल का मतलब 5 into Avogadro number 6.022 into ten to the power 23 atom. इसी तरह से number of mole of oxygen atom, एक सल्फेट आयन में 4 ऑक्सीजन एटम, एक मोल सल्फेट आयन में 4 मोल ऑक्सीजन एटम, 5 मोल सल्फेट आयन में 20 मोल ऑक्सीजन एटम। तो ये हो गया 20 mole oxygen atom, 20 mole oxygen atom. और 20 मोल का मतलब हो जाएगा, 20 मोल का मतलब हो जाएगा 20 into six point zero two two into ten to the power 23 oxygen atom. ठीक है, इसी तरह से अगर हम बात करें number of mole of electron, जरा गौर करो, सल्फेट आयन, सल्फेट आयन का 1 आयन अगर है, 1 आयन एक यूनिट है बस, एक आयन। सल्फर के अंदर कितना इलेक्ट्रॉन, इसमें इलेक्ट्रॉन काउंट करो, सल्फर का एटॉमिक नंबर होता है 16। अगर सल्फर न्यूट्रल है तो उसमें कितना एटम रहेगा, सल्फर न्यूट्रल है तो उसमें 16 प्रोटॉन होगा एटॉमिक नंबर के बराबर, और 16 ही इलेक्ट्रॉन होगा, तो 16 इलेक्ट्रॉन सल्फर में। ऑक्सीजन में कितना, 8 इलेक्ट्रॉन, बट 4 ऑक्सीजन है, क्या हो जाएगा 16 प्लस 4 इंटू 8, इतना, इतना इलेक्ट्रॉन हो गया, और 2 इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है बाहर से आया है, प्लस 2, कितना हो गया 32, 2 34, 6 40 10 50, ये जोड़ोगे तो 50 हो जाएगा। मतलब एक आयन में 50, 50 इलेक्ट्रॉन, एक मोल में 50 मोल इलेक्ट्रॉन, 5 मोल में 5 into 50 electron, 5 into 50 Mole electron. Number of electron पूछा जाए तो फाइव इंटू फिफ्टी, जब इतना मोल था इलेक्ट्रॉन का तो इतना इंटू एवोगैड्रो नंबर इलेक्ट्रॉन। तुम एवोगैड्रो नंबर को six point zero two two into ten to the power twenty three भी लिख सकते हो। अब नंबर ऑफ प्रोटॉन पूछ रहा है भाई, ये ओवरऑल न्यूट्रल नहीं है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का नंबर बराबर नहीं होगा। बताओ इलेक्ट्रॉन जितना हुआ है इससे दो कम प्रोटॉन होगा, कैसे? ध्यान देना। ये क्या था? ये था नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर हम नंबर ऑफ प्रोटॉन की बात करें, सल्फर का एटॉमिक नंबर 16 होता है, इसका मतलब सल्फर में 16 प्रोटॉन, ऑक्सीजन में 8 प्रोटॉन, सॉरी ऑक्सीजन में कितना 8 प्रोटॉन, हाँ, और 4 ऑक्सीजन है तो कितना हो जाएगा 4 इंटू एट प्रोटॉन। इस निगेटिव चार्ज के कारण प्रोटॉन नहीं बढ़ा, इलेक्ट्रॉन बढ़ा है, प्रोटॉन तो इतना ही रहेगा और ये आएगा 48। इसका मतलब 50 इलेक्ट्रॉन था, प्रोटॉन तो 48 है। नंबर ऑफ प्रोटॉन मतलब एक सल्फेट आयन में 48 प्रोटॉन, एक सल्फेट आयन में 48 प्रोटॉन, एक मोल सल्फेट आयन में 48 mole proton, 5 mole sulphate ion में 5 into forty eight mole proton, 5 into forty eight mole of proton, proton. और चूंकि अब नंबर ऑफ प्रोटॉन बोल रहा है तो एक मोल का मतलब six point zero two two into ten to the power twenty three, तो इतना मोल का मतलब क्या हो गया five into forty eight into six point zero two two into ten to the power twenty three proton, proton. Otherwise इसके जगह पे एवोगैड्रो नंबर एन ए भी लिख सकते थे। तो ये था कुछ क्वेश्चंस MOLE CONCEPT पे बेस्ड। आज का लेक्चर रखते हैं इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ क्वेश्चंस के साथ और कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।